खापरखेड़ा से चार किलोमीटर समीप सिलीवाड़ा गांव में एक चार महीने के बच्चे का बंदरों ने सिर फोड़ दिया। यह घटना शुक्रवार को सुबह 10 बजे घटित हुई है। जख्मी बालक का नाम हृदय दिलीप कलमकर है। हृदय के मां ने उसे घर में खिड़की समीप बेड पर सुलाया था और हृदय को सुलाकर वह घर के काम करने लगी। इस दरमियान परिसर के बंदरों ने खिड़की का शीशा तोड़ दिया। बंदरों ने घर में प्रवेश कर टूटे कांच से हृदय पर हमला कर दिया। हमले में हृदय का सिर फट गया। सर से काफी मात्रा में खून निकल पड़ा। बच्चे की आवाज सुनकर मां दौड़कर बच्चे के पास पहुंची और बंदर वहां से भाग गए। हृदय के मां की चीखें सुनकर आसपास और घर में मौजूद लोग दौड़कर आए। हृदय को कोराड़ी के अस्पताल में एडमिट किया गया। हृदय के पिता ने बताया कि पिछले दो महीनों से ग्राम पंचायत सिलीवाड़ा को बंदरों से हो रही परेशानी की शिकायतें की गई है। अभी तक इस विषय को लेकर किसी प्रकार की उपाय योजना नहीं की गई है। घटना की जानकारी स्थानिकों के माध्यम से वन विभाग को दी गई है। कैमरामैन सुधीर फेंडर के साथ दिलीप गजबी की रिपोर्ट।